देखो आज मैं आपको 20 Objective बताऊंगा, 20 Objective बताऊंगा 2024 बोर्ड एग्जाम के लिए class 10 mathematics के। अगर उन, उन 20 Objective में से 10 Objective ना आए तो मैं पढ़ाना छोड़ दूंगा। 100% 10 Objective सेम आएंगे। 20 Objective बताऊंगा, 20 में से 8 से 10 Objective बिल्कुल सेम आएंगे, मेरी गारंटी है, फुल गारंटी है। देखिए यहाँ पर मैंने यहाँ पर लिखे हुए हैं ऑब्जेक्टिव्स, कुछ देख लीजिए। यहाँ पर मैंने सारे के 20 Objective लिखे हुए हैं और इन 20 ऑब्जेक्टिव्स में से 100% 10 Objective आएंगे। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, 10 नंबर्स के वीडियो है ये, ठीक है। 100% वीडियो आएंगी, मेरी गारंटी है, फुल कहते बिल्कुल सेम आएंगे, देख लीजिएगा। क्योंकि ये जो क्वेश्चन मैंने लिखे हुए हैं ये रिपीटेड हैं, हर बार पूछे जाते हैं, हर बार पूछे ही जाएंगे गारंटी से। देखो यहाँ पर क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख जाएगा, वहां पर देख लीजिएगा। इसका जो पहला क्वेश्चन है वो देखिए, स्क्रीन पर दिख रहा होगा क्वेश्चन, वहां पर देखिए। इसका पहला क्वेश्चन है, कह रहा है कि धन, कह रहा है कि घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल 216 है तो इसका आयतन क्या होगा। एक घन है, उसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल 216 दिया गया है, हमें इसका आयतन निकालना है। क्वेश्चन समझ में आ गया? देखो यहाँ पर पहले लिख लो, दिया है, क्या दिया गया है, घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना दिया गया है हमें, 216 दिया गया है। तो हमको आयतन निकालना है, घन का आयतन क्या होगा, ये चीज हमको बतानी है। देखो यहाँ पर बहुत ही सिंपल है, क्या तो घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, 6 गुणा भुजा स्क्वायर, तो 6 गुणा भुजा स्क्वायर यहाँ पर लिख दो, 6 गुणा भुजा स्क्वायर। यहाँ पर इसका फार्मूला पता है ना, इतना होता है, और 216 है, 216 लिख दो। यहाँ से देखेंगे अगर आप तो भुजा का स्क्वायर बराबर 216, ये गुणा में 6 तो बटे में आ जाएगा, भाग देने पर देखो छः तीन अठारह बचे तीन छः छंग छत्तीस, तो भुजा का स्क्वायर बराबर हमारे पास आ जाएगा 36। अब भुजा यहाँ से हमको मिल जाएगी और आयतन निकल आएगा हमारा। देखो भुजा का स्क्वायर हटा लेंगे तो 36 के ऊपर लग जाएगा, तो भुजा बराबर आ जाएगा हमारे पास कितना, 6। तो जो भुजा आ गई है वो आ गई 6 सेंटीमीटर, ठीक है। इतनी हमको भुजा मिल गई है। अच्छा भुजा मिल गई तो आयतन आराम से निकाल सकते हैं, लिख दीजिए इसलिए घन का आयतन, घन का आयतन, हमसे घन का आयतन पूछा गया है ना, तो घन का आयतन क्या होता है बेटा, घन का आयतन होता है भुजा की घात 3, भुजा की घात 3। तो देखो भुजा कितनी है, 6 है, तो 6 की घात 3 कर देंगे, तो 6 गुणा 6 गुणा 6, तो कितना आएगा, देखो 6 चंग छत्तीस, छत्तीस हो जाएंगे, और छत्तीस छक्का, छः चंग छत्तीस, छः तीन अठारह, उन्नीस बीस इक्कीस, दो सौ सोलह। तो ये हमारे पास जो है आंसर आ जाएगा, 216 ही होगा आंसर, ठीक है। तो 216 सेंटीमीटर क्यूब ये हमारा जो है आयतन होगा, समझ गए। तो जो घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल है वही घन का आयतन होगा, समझ गए। इस टाइप से इस क्वेश्चन को करना था हमें।
चलो आगे जो अगला क्वेश्चन है उसे देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि द्विघात समीकरण x square minus two x plus one बराबर जीरो के लिए x plus one upon x का मान होगा। अच्छा, हमें यहाँ पर क्या है, एक द्विघात समीकरण दी गई है x square minus two x plus one बराबर जीरो, ठीक है। तो हमें x plus one upon x बराबर क्या होगा ये बताना है। क्वेश्चन समझ में आ गया? देखो यहाँ पर ये चीज दी गई है, इसका मान निकालना है। सबसे पहले यहाँ से हम क्या करेंगे, x निकाल लेंगे और फिर इसमें रख करके आंसर निकाल देंगे, ठीक है। अगर आता है तो स्किप करके दूसरा वीडियो, दूसरा जो क्वेश्चन देख लीजिए, ठीक है। देखो यहाँ पर एक्स स्क्वायर, आप गुणनखंड कर लीजिए, ऐसी दो संख्या सोचिए जिनकी गुणा करें एक आए, जिन्हें जोड़े या घटाएं तो दो आए। तो देखो एक गुणा एक करोगे तो एक की एक से गुणा होगी एक आएगा, एक एक जोड़ेगे दो हो जाएगा, तो हमारी संख्या आ गई है एक्स गुणा एक्स। देखो यहाँ पर ऐसे लिख सकते हो वन गुणा वन ऐसे लिख सकते हो, और ये प्लस वन बराबर जीरो। देखो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, एक एक दो हो जाएगा। तो यहाँ से हमारा कॉमन क्या है, एक्स कॉमन है, एक्स माइनस का वन बचेगा। यहाँ से माइनस वन कॉमन है तो यहाँ पर एक्स माइनस का वन बचेगा। यहाँ एक बार इसको लिख लो कॉमन वाले को, और ये दो बार है तो इसको एक बार लिख लो, बराबर में जीरो। देखो ये वाला भी जीरो के बराबर है, ये वाला भी जीरो के बराबर है, तो हम क्या करते हैं सबको एक एक को जीरो के बराबर डालते हैं। पहले हम इसको जीरो के बराबर डालेंगे तो एक्स बराबर आ जाएगा वन, और इसको भी जीरो के बराबर डालेंगे तब भी वन ही आएगा। अच्छा एक्स का मान कितना आ गया, वन आ गया, एक्स का मान हमारा वन मिल गया, तब इसका मान निकाल सकते हैं। इसलिए एक्स की जगह पर देखो, एक्स की जगह पर कितना रखना है, वन रखना है, प्लस वन अपॉन एक्स, यहाँ पर भी वन रख दो तो हो जाएगा हमारे पास दो, ठीक है, क्योंकि वन ये हो जाएगा, वन और वन टू, ये हमारा आंसर आ जाएगा। समझ गए? तो इसका मान दो होगा, ऑप्शन चेक कर लीजिए। चलिए इसके बाद इसका अगला देख लीजिए क्वेश्चन क्या है, अगला ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव नंबर तीन, केवल और केवल बीस ऑब्जेक्टिव में बेटा, दस नंबर आपको दिलाएंगे ये बीस ऑब्जेक्टिव, गारंटी मेरी है, फुल गारंटी है, कोई गारंटी नहीं लेता, मैं गारंटी लेता हूँ हंड्रेड परसेंट ऑब्जेक्टिव दस आएंगे इसमें से, दस नहीं तो आठ तो आराम से आ जाएंगे, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि बिंदु माइनस आठ कामा आठ की मूल बिंदु से दूरी कितनी होगी। अच्छा यहाँ पर एक हमको बिंदु दिया गया है माइनस आठ कामा आठ, हमें इस बिंदु की, इस बिंदु की एक मूल बिंदु है यहाँ पर, मान लीजिए यहाँ पर मूल बिंदु है, और मूल बिंदु क्या होता है, देखो ये मान लो मूल बिंदु है, मूल बिंदु, हमें इसकी इस मूल बिंदु से दूरी निकालनी है, ठीक है, समझ गए, इस बिंदु की मूल बिंदु से कितनी दूरी होगी ये बताना है। अच्छा मूल बिंदु के निर्देशांक क्या होते हैं, ये होते हैं जीरो कामा जीरो, याद रखिएगा मूल बिंदु के निर्देशांक जीरो कामा जीरो होते हैं, क्योंकि यहाँ पर आता है ना, और यहाँ पर जीरो कामा जीरो हो जाता है मूल बिंदु, तो यहाँ पर ये जीरो कामा जीरो होगा। मूल बिंदु कितना होता है, जीरो कामा जीरो होता है। चलो अब देखो यहाँ से हमको यहाँ से यहाँ तक की दूरी निकालनी है, ये मान लो ए है, ये मान लो बी है, तो ए से बी तक की दूरी देखो, ए बी की दूरी, अच्छा दूरी निकाली है, अगर कभी दो बिंदुओं के बीच की दूरी, देखो दो बिंदु है इनके बीच की दूरी निकालनी है, तो आपको फॉर्मूला क्या लगाते हैं आप, अंडर रूट में x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ठीक है। तो देखो यहाँ पर अंडर रूट है, अंडर रूट कर दो एक्स टू, ये देखो यहाँ से हमको मिल जाएंगे, ये हो जाएगा x one y one x two y two, ठीक है। तो यहाँ से देखो एक्स टू अपने पास जीरो है, एक्स वन माइनस है और ये माइनस हो जाएगा प्लस, Similarly y y two zero है और बाई वन हमारा आठ है, तो यहाँ से हमारा हो जाएगा देखो आठ में जीरो जीरो आठ आएगा तो आठ का स्क्वायर, यहाँ से हमारे पास माइनस का आठ का स्क्वायर, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा देखो आठ अठाए चौंसठ और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा आठ अठाए चौंसठ, तो चार और चार आठ, छः और छः बारह, अंडर रूट में एक सौ अट्ठाईस। ठीक है, अब एक सौ अट्ठाईस का अगर वर्गमूल हो तो कर लो, नहीं हो तो इतना ही निकाल दो। देखते हैं दो दो छः बारह, दो तीन छः, दो दूना चार, दो एक कम दो, दो छः बारह, दो अट्ठे सोलह, दो चौकू आठ, दो दूना चार, दो एक कम दो, नहीं है इसका वर्गमूल तो इतना ही हो जाएगा। ठीक है, तो अंडर रूट में दो सौ दो सौ अंडर रूट में एक सौ अट्ठाईस हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये दूरी हमारी इतनी है। ठीक है, चलो इसके बाद जिसका अगला क्वेश्चन है, अगला ऑब्जेक्टिव है चौथा, उसे देख लीजिए। सारे के सारे इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है। ठीक है, अगला है, कह रहा है कि यदि p minus one comma p plus three comma three p minus one समांतर श्रेणी में हो तो p का मान क्या होगा। अच्छा, हमें यहाँ पर देखिए कुछ पद दिए गए हैं। पहला पद p माइनस वन है, दूसरा पद है p प्लस तीन और जो तीसरा पद है वो है तीन पी माइनस का एक। ठीक है, तो हमको क्या निकालना है, हमें p का मान निकालना है। और बताया गया है कि ये जो है एक एपी में है, एक समांतर श्रेणी में है। कहने का तात्पर्य ये हमारी एक एपी है, ये एक एपी है, इसमें हमको p का मान निकालना है। ठीक है, तो देखो <clears throat> इससे पहले मैंने एक क्वेश्चन आपको समझाया था कि अगर एक एपी दी गई है, इसमें हमको एक पी का मान निकालना है। अच्छा चलो सबसे पहले आप डी कैसे निकालोगे, डी आप कैसे निकालोगे, डी निकालोगे आप A two minus A one करके, A two minus A one करके निकालोगे ना। तो देखो ये ए वन है, ये ए वन है, ये ए टू है और ये ए थ्री है। ठीक है, तो ए टू हमारे पास कितना है, पी प्लस थ्री है, ए वन, ए वन कितना है हमारे पास, पी माइनस का वन है। तो डी बराबर देखो यहाँ से पी प्लस थ्री, माइनस का अंदर गुणा कर लेगा तो प्लस का पी माइनस का हो जाएगा, माइनस माइनस ये हो जाएगा प्लस वन। तो डी बराबर हमारे पास देखो ये प्लस माइनस कट जाएगा, तीन और एक चार, तो जो हमारा सर्वांतर आ गया है वो आ गया है चार। ठीक है, चलिए अगर मैं A three minus A two करूँ तो कितना आएगा, A three minus A two करूँ तब भी तो डी ही आएगा। मैंने आपको बताया था कि अगर एक एपी है उसका सर्वांतर निकालना है, सर्वांतर यानी कि डी निकालना है, तो डी देखो जब ए टू से ए वन को यानी अगले वाले पद से पिछले वाले पद को घटाते हैं तो डी निकलता है। जैसे मैंने अभी ए टू से ए वन को घटाया, ए टू से ए वन को घटाया तो डी मिला। उसी प्रकार अगर मैं ए थ्री से ए टू को घटाऊंगा तब भी मुझे डी ही मिलेगा। ठीक है, यानी आगे वाले से पीछे वाले को घटाने पर डी मिलता है, याद रखेगा। मैंने इससे इसको घटाया डी मिला, अब अगर मैं इससे ए थ्री से ए टू को घटा दूंगा तब भी डी ही मिलेगा। ठीक है, तो देख लो यहाँ पर ए थ्री कितना है हमारे पास, थ्री पी माइनस वन है, minus A two, A two कितना है हमारे पास, पी प्लस थ्री है, बराबर डी, डी कितना है चार। ठीक है, अब यहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा माइनस गुणा अंदर कर लेगा तो प्लस का थ्री या माइनस का थ्री बराबर फोर। थ्री पी से पी चला गया, टू पी बचा, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तीन और एक चार, तीन और एक चार, और ये चार, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास टू पी बराबर चार, माइनस का चार इधर आएगा तो प्लस का चार हो जाएगा, तो यहाँ से हमारे पास चार और चार आठ, दो चौकू आठ, तो पी का मान हमारे पास आ जाएगा चार। इसी तरीके से इस क्वेश्चन को हमको सोल्व करना था, ठीक है। अगर आपको कभी भी तीन पद दिए जाएं और कह दे वो समांतर श्रेणी में है तो पी का मान निकालो, तो यही स्टेप्स को फॉलो करके आपको जो है आंसर करना होगा, निकालना होगा, ठीक है। चलो इसके बाद जिसका पांचवा है उसे देख लीजिए, पांचवा ऑब्जेक्टिव। पांचवा ऑब्जेक्टिव है कह रहा है कि संख्या चालीस और साठ का लासा क्या होगा। देखो इसकी जगह पर नंबर बदल सकता है, लेकिन लासा निकालने का प्रोसेस में जो आपको बताऊंगा सेम होगा, ठीक है। हमें यहाँ पर दो संख्या दी गई है, एक चालीस दिया गया है और साठ दिया गया है। हमसे बोला गया लासा क्या होगा, इनका लासा क्या होगा। लासा का मतलब होता है एलसीएम, ठीक है। हमसे एलसीएम पूछा गया, तो सबसे पहले क्या करते हैं, चालीस का जो है गुणनखंड कर लेते हैं। चालीस का गुणनखंड देखो, दो दूना चार, दो एक कम दो, दो पंचे दस और पाँच एक कम पाँच, कितना आया इसका, दो गुणा दो गुणा दो गुणा पाँच। उसी प्रकार साठ का कर लीजिए, दो तिया छः, दो एक कम दो, दो पंचे दस, तीन पाँच पंद्रह, पाँच एक कम पाँच, ये आ गया हमारे पास दो गुणा दो गुणा तीन गुणा पाँच। देखो अगर आपको लासा निकालना है तो सबसे पहले मासा निकालना पड़ेगा। याद रखिएगा लासा आप तभी निकाल सकते हैं जब आपने मासा निकाला होगा। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले मासा निकालते हैं। मासा निकालने का तरीका यह होता है, मासा का मतलब ये होता है कि जो दोनों तरफ हो वही मासा होगा। तो देखो यहाँ पर और यहाँ पर जो मिलेगा, जो दोनों तरफ मिलेगा वही मासा होगा। तो देखो दो दो मिल रहा है, दो इधर भी है, दो इधर भी है, तो इस ये मास ये हो गया। और क्या है, और ये भी है, तो इसका बॉक्स बन जाएगा। इसका तो नहीं बन रहा है, इसका बन रहा है, देखो, ठीक है, समझ गए। मासा मतलब जो दोनों तरफ कॉमन हो, तो दोनों तरफ कॉमन देखो ये दो दो है और पाँच पाँच है, तो कॉमन हो गया। अब ये बॉक्स बन गए हमारे। अब बॉक्स वालों को एक बार लिखा जाता है। बॉक्स के अंदर कितनी बार भी कोई अंक हो उसको एक बार लिखना है। जैसे बॉक्स के अंदर दो दो बार है तो उसको एक बार लिख लो, ये दो बार है ये एक बार लिख लो, ये पाँच दो बार है तो एक बार लिख लो, ठीक है। तो हमारा जो मासा आ गया वो कितना आ गया, दो दूना चार पंचे बीस। अगर आपसे मासा पूछा जाता तो आंसर इतना होता, हमसे तो भैया लासा पूछा गया है तो अब लासा निकालेंगे, ठीक है। अगर हम मासा नहीं निकालते तो लासा डायरेक्ट नहीं निकल पाता, ठीक है। चलो अब हम लासा निकाल रहे हैं तो लासा में क्या होता है, देखो लासा समझो, ये बॉक्स वालों को एक बार सबसे पहले तो लिख लो, जैसे मैंने ऊपर लिखा है, ये दो है, फिर ये दो है और ये पाँच है। इसके बाद इन बॉक्स को लिखने के बाद जो बचे हैं उसको भी लिखना है। देखो मासा में केवल बॉक्स वालों को लिखा, लेकिन लासा में बॉक्स वालों के साथ साथ जो बच रहा है, तीन और दो बच रहे हैं तो इनको भी लिख लो, ठीक है। जो बचे उनको भी लिखना है लासा में। तो दो दूना चार, चार चार दूना आठ, आठ तिया चौबीस, या ऐसा कर लो दो दूना चार पंचे बीस, बीस दूना चालीस और चालीस तिया तीन चौको बारह, एक सौ बीस, ये आ जाएगा, ठीक है। ये हमारे पास लासा होगा, एक सौ बीस लासा होगा, ठीक है। पांचवा हो गया। अब छठा देख लो, छठा, छठा हमारे पास है, कह रहा है कि एक शंकु जिसकी त्रिज्या 8 सेंटीमीटर है, ऊंचाई 15 सेंटीमीटर है, तो वक्र पृष्ठ क्या होगा। अच्छा, शंकु का वक्र पृष्ठ हमको बताना है, हमको दी गई है, देखो यहाँ पर त्रिज्या दी गई है, त्रिज्या यानी कि आर, आर हमको दी गई है 8 सेंटीमीटर, ऊंचाई, ऊंचाई भी हमको दी गई है, ऊंचाई का मतलब यह है एच, ये यानी हाइट, हाइट हमको 15 सेंटीमीटर दिया गया है। तो हमको क्या निकालना है, हमें निकालना है शंकु का वक्र पृष्ठ, शंकु का वक्र पृष्ठ। अच्छा, शंकु का वक्र पृष्ठ हमको क्या करना है, पता करना है। तो देखो यहाँ पर सॉल्यूशन कैसे करेंगे इसका, हल कैसे करेंगे इसको। देखो सबसे पहले शंकु का वक्र पृष्ठ हम फार्मूला लिखते हैं, शंकु का वक्र पृष्ठ। तो शंकु का वक्र पृष्ठ निकालने का सूत्र क्या होता है, पाई आर एल। शंकु का वक्र पृष्ठ निकालना है तो इसका फार्मूला होता है पाई आर एल, ठीक है। अब इसमें रख दो मान, तो यहाँ पर एल की जरूरत पड़ेगी हमें, एल तो पता नहीं है हमें, आर और एच पता है, तो एल निकालना पड़ेगा। तो सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ से एल निकाल लेते हैं। तो एल अगर निकालना है, एल यानी कि तिर्यक ऊंचाई। देखो एक शंकु है हमारे पास, इसकी ये त्रिज्या यहाँ पर हमको दी गई है, इसकी ऊंचाई एच भी हमको दी गई, हमें ये तो पता ही नहीं है क्योंकि हमको अगर वक्र पृष्ठ निकालना है तो एल की जरूरत पड़ेगी, तो हमें एल निकालना पड़ेगा। अब एल कैसे निकलता है, अंडर रूट में H square plus R square करके। तो हमारा देखो आंसर आ जाएगा, देखो एच कितना है हमारे पास, 15 है, तो 15 का स्क्वायर, आर हमारे पास 8 है तो 8 का स्क्वायर, तो एल बराबर देखो पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस है कि नहीं, और आठ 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 चौंसठ, तो एल बराबर हमारे पास देखो पाँच चार नौ छः छः सात आठ दो सौ नवासी, तो एल बराबर ये आ जाएगा सत्रह, सत्रह ही आएगा ना इसका, दो सौ नवासी का वर्गमूल यही आएगा, ठीक है। तो सत्रह हमारे पास एल आ गया है, तो यहाँ पर अब मान रख दो, पाई है तो पाई की जगह पर बाईस बटा सात रख दो, और आर, आर त्रिज्या कितनी है, आठ है, और एल, एल कितना है हमारे पास, सत्रह है, देख लीजिए सत्रह है कि नहीं, सत्रह है, तो एल हमारे पास सत्रह है। तो यहाँ से हमारे पास देखो आठ दूना सोलह, आठ दूना सोलह एक सत्रह, और गुणा सत्रह बटा सात। अब इसकी से गुणा करा देंगे, फिर उसके बाद आंसर हमारा आ जाएगा, ठीक है, और नीचे बटे में सात होगा। इस टाइप से इस क्वेश्चन को हमें करना था। चलिए छठे के बाद सातवां देख लीजिए, सातवां <clears throat> देख लीजिए ऑब्जेक्टिव, सारे के सारे इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव हैं, ठीक है। जो आते हैं ऑब्जेक्टिव उन्हें स्किप करके दूसरा ऑब्जेक्टिव देख लीजिए, क्योंकि आपका टाइम बहुत ज़्यादा जो है वैल्यूएबल है, बहुत ज़्यादा बहुमूल्य है, तो इसे गंवाना नहीं है, ठीक है। आपको जो ऑब्जेक्टिव आता है उसे स्किप करके दूसरा ऑब्जेक्टिव देख लीजिए, लेकिन वीडियो पूरा देखिएगा, आपको पता चलेगा कौन कौन से ऑब्जेक्टिव इसमें है, ठीक है। चलो सातवां देख लीजिए। सातवां है, कह रहा है कि निम्न में से कौन सी समांतर श्रेणी है। हमें यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, हमें चारों ऑप्शन में से बताना है कि कौन सी समांतर श्रेणी होगी। ऑप्शन ए सही है कि ऑप्शन बी सही है, ऑप्शन सी, ऑप्शन डी, कौन सा सही है। ऐसा ही बोर्ड एग्जाम में आपके पास होगा टाइम, ठीक है। देखो ए ऑप्शन क्या है हमारे पास, ए ऑप्शन है एक कामा चार कामा नौ कामा ऐसे ऐसे, ठीक है। और बी हमारे पास है, बी ऑप्शन जो है वो एक कामा आठ कामा पंद्रह कामा ऐसे ऐसे, ठीक है, dot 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 dot. और सी क्या है, सी दो कामा चार कामा छः comma dot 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 dot. और जो डी है वो हमारे पास है तीन कामा नौ कामा पंद्रह। ये हमारे पास ऑप्शन दिए गए, हमको बताना है कौन सी समांतर श्रेणी होगी, इनमें से कौन सी एपी है। तो यहाँ से सबसे पहले क्या करेंगे हम, इनके बीच अंतर पता करेंगे। देखो यहाँ पर इनके इनके बीच कितने का अंतर है, चार और चार और एक के बीच में तीन का अंतर है, एक में तीन जोड़ोगे चार मिलेगा। अब इनके बीच अंतर कितने का है, पाँच का अंतर है। तो इसके बीच तीन का अंतर, इनके बीच पाँच का अंतर, तो ये नहीं होना चाहिए था, क्योंकि देखो समांतर श्रेणी किसे कहते हैं, समांतर श्रेणी उसे कहते हैं कि जिस एपी का सर्वांतर समान होता है। तो इसके बीच सर्वांतर तीन आ रहा है, इनके बीच सर्वांतर पाँच आ रहा है, तो, तो ये समान नहीं है, ये तो अलग आ रहा है भैया। यहाँ पर तीन आ रहा है तो यहाँ पर भी तीन आना चाहिए था, तो ये ऑप्शन गलत है। अब इसमें देख लो, एक से एक और आठ के बीच सात का अंतर है, इसके बीच इसके बीच कितने का अंतर हो जाएगा, सात का अंतर हो जाएगा, ठीक है। चलो ये हमारा तो फिर ये ऑप्शन सही होगा। चलो इसके बीच पहले देख लेते हैं, चार में यहाँ पर कितने का अंतर है, रुक जाइए यहाँ पर, इसके बीच देखते हैं। चलो इसके बीच हमारा कितने का अंतर होगा, दो का अंतर होगा। यहाँ पर इसके बीच भी दो का अंतर होगा, तो ये भी ये भी सही होना चाहिए था फिर तो। इसके बीच छः सात आठ नौ छः का अंतर और नौ छः पंद्रह छः का अंतर है, इसमें तो सब कुछ बराबर आ रहा है फिर। तो यहाँ पर जो है देख लीजिए, यहाँ पर जो है सारे के सारे ऑप्शन बिल्कुल सेम आ रहे हैं। तो आप देखिए option B, option C, option D तीनों सही हैं, ठीक है। तो इसमें से कोई भी ऑप्शन आप लगा सकते हैं, लेकिन ऑप्शन ए नहीं सही है। तो ऑप्शन ए को छोड़कर आप ऑप्शन बी भी सही कर सकते हो, ऑप्शन सी भी सही कर सकते हो, ऑप्शन डी भी सही कर सकते हो, क्योंकि इनके सबके बीच अंतर सेम है, ठीक है। तो ये भी समांतर श्रेणी है, ये भी समांतर श्रेणी है, ये भी समांतर श्रेणी है, ठीक है। तो इसमें से कोई भी ऑप्शन लगा सकते हो। चलिए अगला देख लीजिए, आठवां क्वेश्चन है हमारे पास, कह रहा है कि रेखिक समीकरण x माइनस दो वाई बराबर जीरो, यहाँ पर एक समीकरण हमको दी गई है x माइनस दो वाई बराबर जीरो, ये पहली समीकरण है मान लेते हैं। और जो दूसरी समीकरण है वो हमारे पास है तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर बीस, ये हमारे पास दूसरी समीकरण है। और कह रहा है इन समीकरणों को हल करो, को हल करो, हल करके हमको x और y के मान निकालने हैं। यहाँ x है और y है, इनका मान हमको निकालना है। X बराबर क्या होगा और y बराबर क्या होगा। तो देखो कैसे करेंगे, इसे विलोपन विधि से कर लीजिए। देखिए यहाँ पर क्या है, विलोपन विधि कहती है कि आप x वाले को या y वाले को बराबर कर लो। मैं क्या करता हूँ, x वाले को बराबर करता हूँ। जैसा कि यहाँ पर तीन एक्स है, यहाँ पर केवल x है, तो इसमें अगर हम तीन से गुणा करा दें, तीन से गुणा करा दें तो यहाँ पर भी तीन एक्स हो जाएगा, यहाँ पर भी तीन एक्स हो जाएगा, फिर घटा देंगे फिर आंसर आ जाएगा। तो क्या करते हैं, समीकरण फर्स्ट में तीन से गुणा करा देते हैं। गुणा क्यों करा रहे हैं, क्योंकि इसके बराबर करना है मुझे, तो यहाँ पर इसलिए मैं कर दूंगा समीकरण फर्स्ट में तीन से गुणा। विलोपन विधि आपको आनी चाहिए।
कराने पर, तभी आपको ये समझ में आएगा। विलोपन विधि कहती है कि एक्स और वाई को बराबर कर रहा हूँ, मैं एक्स को बराबर कर रहा हूँ तो इसमें तीन से गुणा करा दो, तीन से एक्स में गुणा होगी तीन एक्स हो जाएगा और ये माइनस है यहाँ पर, और तीन दूना छः वाई, और तीन में जीरो से गुणा कराओगे तो जीरो आएगा। ये समीकरण बन गया हमारे पास थर्ड। अब देखो सेकंड का एक्स और थर्ड का एक्स बिल्कुल बराबर है तो घटा देंगे सेकंड से थर्ड को, समीकरण सेकंड माइनस थर्ड। आप ऐसा भी कर सकते थे, इसमें दो से गुणा, देखो इसमें चार है, इसमें क्या हमारे पास दो है, तो इसमें दो से गुणा करके बाई को भी बराबर करके आंसर ला सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है, किसी को भी बराबर कर लो। अब सेकंड हमारे पास क्या है, तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर बीस, और जो थर्ड है वो हमारे पास है तीन एक्स माइनस छः वाई बराबर जीरो। हम घटा रहे हैं तो चिन्ह चेंज हो जाएंगे, ये माइनस का है प्लस का हो जाएगा, प्लस का है तो माइनस का हो जाएगा, ये चीज़ कट जाएगी, प्लस माइनस है। अब देखो यहाँ पर प्लस है और प्लस है तो जुड़ जाएगा, छः चार दस हो जाएगा, बीस से जीरो चला गया तो बीस ही बचेगा, दस दूना बीस, तो बाई बराबर हमारे पास दो आ गया। अब बाई का मान समीकरण सेकंड फर्स्ट में, सेकंड में, थर्ड किसी में भी रख सकते हो। अगर बाई का मान आप फर्स्ट में रखोगे या सेकंड में रखोगे या थर्ड में रखोगे तो आंसर बिल्कुल सेम ही आएगा। एक्स का मान आपको मिल जाएगा, आप किसी में भी रख सकते हो। तो मैं बाई का मान थर्ड में रखता हूँ, थर्ड में, थर्ड हमारे पास क्या है, तीन एक्स माइनस छः बाई, बाई की जगह पर दो, क्योंकि बाई है ना, बाई की जगह पर हमने दो निकाल लिया तो लिख देंगे छः दूना बारह, तीन एक्स माइनस का बारह उधर जाएगा तो प्लस का बारह हो जाएगा, तीन चौके बारह, तो एक्स बराबर हमारे पास चार आ गया। तो देख लीजिए एक्स बराबर चार आया और वाई बराबर दो आया। ये जिस ऑप्शन में हो उसी को टिक लगा दीजिए, भाई ये ऑप्शन सही है। आठवें के बाद नवा देख लीजिए, नवा ऑब्जेक्टिव है कह रहा है कि दो समरूप त्रिभुजों की भुजाएं चार अनुपात नौ अनुपात में हैं तो इनके क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा। देखो यहाँ पर क्या है, हमारे पास दो समरूप त्रिभुज हैं, उनकी भुजाओं का अनुपात हमको दिया गया चार अनुपात नौ, ठीक है, इनकी भुजाओं का अनुपात इतना है, हमसे बोला गया है क्षेत्रफलों का अनुपात, क्षेत्रफलों का अनुपात, क्षेत्रफलों का अनुपात हमसे पूछा गया है। देखो जब भी आपको, जब भी आपको भुजाओं का अनुपात दिया जाए, आपसे क्षेत्रफलों का अनुपात पूछा जाए, आपसे क्षेत्रफलों का अनुपात पूछा गया है तो डायरेक्ट आप स्क्वायर इनका कर दो। अगर कभी भी आपको क्षेत्रफलों का अनुपात निकालना हो, क्या निकालना हो, क्षेत्रफलों का अनुपात निकालना हो तो आपको स्क्वायर कर देना है जो दिया गया है। जैसे चार अनुपात नौ दिया गया, इसका स्क्वायर कर देंगे तो चार चौकू सोलह हो जाएगा और नौ ने इक्यासी हो जाएगा, तो यही ऑप्शन हमारा सही होगा। ठीक है, अगर मान लीजिए ये हमको क्षेत्रफलों का अनुपात दिया जाता और आपसे भुजाओं का अनुपात पूछा जाता तो आप इस पर रूट कर देते इसका, तो हमारा फिर से वही आ जाता। ठीक है, क्षेत्रफलों के लिए आपको स्क्वायर करना है, इतनी बात याद रखिएगा, क्षेत्रफलों का अनुपात निकालने के लिए। अब दसवां देख लीजिए ऑब्जेक्टिव। दसवां ऑब्जेक्टिव है कह रहा है कि टू टेन तीस डिग्री बटा वन माइनस टेन स्क्वायर तीस डिग्री का मान क्या होगा। देख लीजिए ये क्वेश्चन 2024 में छपा हुआ है, एक नंबर में, एक नंबर में क्वेश्चन आ सकता है, आ नहीं सकता है, हंड्रेड परसेंट चांसेस हैं इस क्वेश्चन के, ठीक है। तो देखो कैसे करेंगे इसको, इसमें आपको वैल्यूज पता होनी चाहिए, ठीक है। देखो यहाँ पर क्या है, टू है, टेन तीस, टेन तीस का मान होता है एक बटा अंडर रूट तीन, ठीक है, वन माइनस टेन तीस, वन अपॉन अंडर रूट तीन स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा देंगे हम, ठीक है। दो की ऊपर गुणा हो जाएगी तो दो आ जाएगा, नीचे अंडर रूट तीन है। यहां से देखेंगे अगर आप तो एक का स्क्वायर करेंगे एक आएगा, इसके स्क्वायर से रूट कट जाएगा तो तीन बचेगा केवल। ऊपर हमारे पास दो बटा अंडर रूट तीन है, नीचे देखो तीन एक कम तीन और तीन से एक गया दो, या ऐसे कर सकते हो, इसकी जर करा सकते हो, तीन कम तीन और तीन में से एक चला जाएगा तो दो बटा तीन बचेगा, ठीक है। चलिए अब जो है क्या करेगा, ये वाली चीज़ कट सकती है, या ऐसा कर लो इसकी सबसे नीचे वाली सबसे ऊपर गुणा करा दो, इसकी इससे गुणा करा दो, ठीक है। तो देखो यहाँ पर इसको हम आपको बता देते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर हो जाएगा ना इतने बीच में, हाँ बिल्कुल हो जाएगा। देखो यहाँ पर क्या है, तीन दूना ऊपर कर लेगा छः आ जाएगा, दो की अंडर रूट तीन से गुणा हो जाएगी, दो अंडर रूट तीन आएगा। अब देखो दो तिया छः, तो हमारे पास क्या आया तीन बटा अंडर रूट तीन। अब नीचे अंडर रूट की संख्या कभी नहीं होती है, तो इसको हटाने के लिए, नीचे अंडर रूट को हटाने के लिए इसका करना पड़ेगा हर परिमेयकरण। तो इसका हर परिमेयकरण कर दो, ऐसे करके ऊपर नीचे लिख दो गुणा में। अब देखो तीन अंडर रूट तीन हो जाएगा और नीचे हमारे पास अंडर रूट तीन की अंडर रूट तीन से गुणा हो जाएगा तो तीन आ जाएगा, तो तीन से तीन कट गया, हमारे पास आंसर आ गया अंडर रूट तीन, यही हमारा आंसर है। अगर आपको ऑप्शन में ये नहीं मिल रहा है तो ऐसा हो सकता है कि अंडर रूट तीन किसका मान होता है, ये होता है कॉट तीस का मान और टेन टेन साठ का मान, ये इनका मान होता है ना, कोट तीस का मान अंडर रूट तीन होता है, टेन साठ का मान अंडर रूट तीन होता है। तो देखो ये ऑप्शन में हो तो इसे इसे टिक कर दो, अगर कोट तीस ऑप्शन में है तो कोट तीस को टिक कर दो, अगर टेन साठ है तो टेन साठ को टिक कर दो, मतलब तीनों में से कोई भी हो उस पर टिक लगा देना है, सही होगा ऑप्शन, ठीक है। चलिए इसके बाद इसका अगला क्वेश्चन ग्यारहवां देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। क्वेश्चन नंबर ग्यारह कह रहा है कि एक द्विघात समीकरण three x square minus six x plus k बराबर जीरो के मूल समान है तो के का मान क्या होगा। अच्छा, यहाँ पर हमारे पास क्या है, एक द्विघात समीकरण दी गई है three x square minus six x plus k बराबर जीरो। अच्छा, के मूल कैसे हैं, समान है, ठीक है, तो हमको के बराबर पता करना है। देखो मूल समान है यानी मूल इसके कैसे हैं, बराबर हैं, है कि नहीं, समान यानी बराबर। अब अच्छा इसके मूल कैसे हैं, बराबर हैं। अब जब मूल बराबर होते हैं तो d का मान क्या होता है, d का मान होता है जीरो।
डी यानी कि विविक्त कर। अगर कभी भी डी, देखो कभी भी अगर मूल बराबर आते हैं, मूल समान हो या मूल बराबर हो, जब मूल बराबर होंगे तो डी बराबर जीरो होगा। याद रखोगे इतनी बात, अगर मूल बराबर हैं तो विविक्त कर जीरो होगा, ठीक है। डी क्या है, डी विविक्त कर है, तो डी बराबर जीरो होगा। कब, जब मूल बराबर होंगे। मैं बार बार रिपीट इसलिए कर रहा हूं कि आप एग्जाम में मत भूलो, आप भूल ना जाओ इस चीज़ को, ये बहुत इंपॉर्टेंट है चीज़। अगर मूल बराबर कहे या मूल समान कहे तो डी बराबर जीरो लेना है, ठीक है। चलो देखो डी बराबर क्या होता है, अच्छा डी बराबर फार्मूला देखो विविक्त कर आपको कभी निकालना होता है तो फार्मूला क्या लगाते हो आप, लगाते हो डी बराबर B square minus four A C, तो लगा दो। देखो डी की जगह पर जीरो, ए बी सी कहाँ से मिलेंगे, ये ऊपर से मिलेंगे, देखो यहाँ से ए, ये बी और ये सी, तो यहाँ से देखो बी कितना है हमारे पास, माइनस छः है, माइनस फोर ए तीन है और सी क्या है, के है, तो जीरो बराबर देखो छः छंग छत्तीस, चार तिया बारह के, तो यहाँ से हमारे पास आ जाएगा के बराबर छत्तीस बटा बारह तिया छत्तीस, के बराबर तीन, ये आंसर, ठीक है। चलो ग्यारहवें के बाद बारहवां देख लीजिए। बारहवां है, कह रहा है कि वन प्लस साइन स्क्वायर तीस डिग्री का मान क्या होगा, वन प्लस साइन स्क्वायर तीस डिग्री का मान क्या होगा। देखो साइन तीस, साइन तीस का मान कितना होता है बताओ, साइन तीस का मान होता है एक बटा दो, स्क्वायर है स्क्वायर लगा दो तो हो जाएगा एक प्लस एक का स्क्वायर एक, दो दूना चार, चार एकम चार पाँच, पाँच बटा चार। इस भिन्न को सोल्व कर लीजिएगा, पाँच बटा चार आएगा। चलो तेरहवां देख लीजिए। तेरहवां है, कह रहा है कि एक पासे को एक बार फेंका जाता है तो अभाज्य संख्या आने की प्रायिकता क्या होगी। अच्छा पासे को एक बार फेंकेंगे तो परिणाम कितने आएंगे, सबसे पहले इसे पता करो। एक पासे को फेंकने पर कुल परिणाम, देखो भैया आपके घर में लूडो होगा, आपने कभी ना कभी तो खेला ही होगा, उसमें क्या होता है, एक पासा होता है, एक डाइस होता है। जब आप डाइस को फेंकते हो तो एक दो तीन चार पाँच छः, इनमें से कोई एक तो आता ही है। तो कुल कितने परिणाम आ सकते हैं आपके, हो सकता है एक आ जाए अपने पास आप फेंका, दो आ जाए, तीन आ जाए, चार आ जाए, पाँच आ जाए या छः आ जाए। तो एक पासे को एक बार फेंकने पर छः परिणाम आएंगे। कुल कितने परिणाम होंगे, छः परिणाम होंगे, ठीक है, क्लियर है इतनी बात। चलो अब हमसे जो क्वेश्चन पूछा गया उस पर चलते हैं। हमसे पूछ, क्वेश्चन पूछा गया है अभाज्य संख्या आने की प्रायिकता होगी, अभाज्य संख्या आने की प्रायिकता क्या होगी। तो देखो यहाँ पर अभाज्य संख्या आने की प्रायिकता, देखो प्रायिकता निकालने का जो फार्मूला होता है पहले उसे लिख लो। प्रायिकता निकालने का फार्मूला क्या होता है, संभव परिणाम बटा कुल परिणाम, यही होता है ना, संभव परिणाम बटा कुल परिणाम। गाना कितना याद कर लो। प्रायिकता निकालने का सूत्र संभव परिणाम बटा कुल परिणाम, ठीक है।
चलो, तो संभव परिणाम क्या होते हैं? संभव परिणाम वो होते हैं जो आपसे प्रश्न पूछा जाता है। आपसे प्रश्न पूछा गया अभाज्य संख्या, तो भैया बताओ इसमें अभाज्य संख्या कितनी है? अभाज्य संख्या वही संख्याएं जो स्वयं से और एक से ही विभाजित हों और किसी से विभाजित ना हो। तो अभाज्य संख्या दो से स्टार्ट होंगी, तो अभाज्य संख्या हमारी ये हो जाएगी दो, तीन हो जाएगी, पाँच हो जाएगी। अब आप कहोगे एक क्यों नहीं होगी सर? एक चलो भैया, एक चलो, एक है, एक चलो खुद से विभाजित हम कर देंगे, एक से विभाजित कर देंगे। अब भैया एक से भी खुद से विभाजित हो गई, अब इसे एक से विभाजित होना पड़ेगा, तो अपने से तो हो गई है, फिर एक से कहाँ से करोगे? एक से तो पहले ही हो गई है, तो इसलिए ये नहीं होती है हमारी अभाज्य संख्या दो से स्टार्ट होती है, एक से नहीं। तो दो, देखो दो स्वयं से और एक से, तीन, तीन स्वयं से एक से, मतलब इस टाइप से, ठीक है। तो अभाज्य संख्या देखो कितनी है हमारी, एक दो तीन। संभव परिणाम कितने होंगे? एक दो तीन होंगे, तो तीन कर दो, और कुल परिणाम छः है, तो तीन कम तीन, तीन दूना छः। मैं इतना एक्सप्लेन इसलिए कर रहा हूँ कि आप एग्जाम में भूल ना जाओ कोई चीज़, भूलनी बिल्कुल भी कोई चीज़ नहीं है आपको, कोई भी पॉइंट, कोई भी टॉपिक जो मैंने आप समझाया है आपको, ठीक है, इतने सारे सेट कराए हैं, उसमें से किसी भी क्वेश्चन को नहीं भूलना है आपको, सारे के सारे कॉन्सेप्ट को दिमाग में उतार लो, ठीक है। चौथा देख लीजिए, कह रहा है कि दो घन, दो धन पूर्णांक ए और बी का लासा होगा। हमारे पास दो धन पूर्णांक दिए गए हैं, पहला पूर्णांक है ए, ठीक है, और दूसरा पूर्णांक है बी। हमसे बोला गया है लासा। पीछे मैंने बताया था कि लासा आप तब तक नहीं निकाल सकते हो जब तक आपको मासा नहीं पता होगा। तो सबसे पहले तो भैया हमको मासा पता करना पड़ेगा, है कि नहीं? तो देखो यहाँ से मासा निकाल लेंगे। देखो ए है और बी है, क्या कर रहा हूँ मैं, ये ए, तो ए का देख लीजिए, सबसे पहले आप करेंगे तो ए कम ए आएगा, तो मतलब ए गुणा ए, एक, ए गुणा एक, और बी का गुणनखंड किया होगा बी गुणा एक, ए का गुणनखंड ए गुणा एक, बी का गुणनखंड बी गुणा एक, क्योंकि बी का करोगे बी कम बी और एक कम एक, मतलब इस टाइप से आ सकता है। तो सबसे पहले आप मासा निकाल लो, मासा, तो मासा क्या होगा, मासा वह होता है जो दोनों तरफ होता है, तो ए का तो बॉक्स बनेगा नहीं, इसका बॉक्स बन जाएगा, तो एक हमारा मासा एक हो जाएगा। अब लासा देख लो, लासा हमसे पूछा गया है, अगर मासा पूछता तो एक होता, और हमसे पूछा गया लासा, तो लासा मैंने बताया था पहले बॉक्स वाले को लिख लो, ठीक है, उसके बाद जो बचे उसको भी लिख लो, ए और बी बच रहे हैं, तो एक की गुणा इससे कराओगे तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, तो ए की बी से गुणा हो जाएगी, तो ए बी हमारा लासा हो जाएगा, ठीक है। लासा हमारा क्या होगा, ए बी, समझ गए। हमने सबसे पहले ए इसका गुणनखंड किया, ए गुणा ए एक आया, बी का बी गुणा एक आया, मासा निकाला एक आया, लासा ए गुणा बी आ गया, ठीक है। पंद्रहवां देख लो इसका, पंद्रहवां ऑब्जेक्टिव ये रहा आपकी स्क्रीन पर। पंद्रहवां ऑब्जेक्टिव कह रहा है कि त्रिज्या आर वाले एक वृत्त, एक वृत्त है, ठीक है, इसकी त्रिज्या कितनी है, आर है, इसकी त्रिज्या आर है, वाले चतुर्थांश का क्षेत्रफल क्या होगा। देखो एक वृत्त है तो इसके चतुर्थांश कितने होते हैं बेटा, चार होते हैं। कितने होते हैं, चार होते हैं। देखो ये मैंने चतुर्थांश, ये देखो ये वाला वृत्त है इसमें, और इसके चार चतुर्थांश हो सकते हैं। देखो एक चतुर्थांश ये हो जाएगा हमारा, ठीक है, एक ये होगा, एक ये होगा और एक ये होगा, तो आप किसी का भी निकाल सकते हो इसमें से। चलो मुझसे ये पूछा गया इस वाले इस वाले का मैं निकालता हूँ क्षेत्रफल, इस वाले का देखो यहाँ से यहाँ तक ये जो चीज़ है ना, ये वाला चतुर्थांश, ये जो क्वाड्रेंट है, इसका हमको जो है क्षेत्रफल मान लीजिए निकालना है इसका। तो इस चतुर्थांश का हमको क्षेत्रफल निकालना है। सपोज कर रहा हूं मैं, हो सक आप इसका भी कर सकते हो। तो इसका देखिए सबसे पहले देखो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या होता है, त्रिज्यखंड का, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालने का सूत्र होता है थीटा बटा 360 गुणा पाई आर स्क्वायर। हमसे बोला गया है चतुर्थांश का क्षेत्रफल, तो देखो चतुर्थांश का क्षेत्रफल कैसे निकलेगा, चतुर्थांश का क्षेत्रफल, तो जो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालने का सूत्र होता है वही चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकालने का सूत्र होता है, कंफ्यूज नहीं होना है। तो यही हो जाएगा थीटा बटा तीन सौ साठ गुणा पाई आर स्क्वायर, क्योंकि चतुर्थांश जो होता है ना वो त्रिज्यखंड के आकार का ही होता है, इसलिए हम ये फार्मूला सेम लगाते हैं। अब थीटा, भैया इसमें थीटा की जरूरत पड़ेगी, तो थीटा आप यहीं पर देख लो, ये लंबवत है, पूरा का पूरा सीधा सीधा खड़ा हुआ है, तो यहाँ पर थीटा जो बनेगा वो बनेगा नब्बे डिग्री। कितना बनेगा, नब्बे डिग्री। तो नब्बे बटा तीन सौ साठ गुणा पाई आर स्क्वायर, त्रिज्या आर है तो आर ही रखेंगे, और ये हो जाएगा नौ एक कम नौ, नौ चौक छत्तीस, तो एक की पाई आर स्क्वायर से गुणा करोगे तो पाई आर स्क्वायर बटे में चार है, यही हमारा आंसर होगा। ठीक है, ये आपको ऐसे करना था। सोलहवां क्वेश्चन देखो, सोलहवां क्वेश्चन है, कह रहा है कि घात सात वाले बहुपद को घात चार वाले बहुपद से भाग देने पर शेषफल की घात क्या होगी। अच्छा, एक बहुपद है, क्या है, एक एक बहुपद है, इसकी घात सात है, एक और बहुपद है, इसकी घात चार है। अगर इस वाले को इस वाले से भाग दोगे, देखो मैंने बटे में लिख लिया, भाग में लिख लिया, तो आंसर क्या आएगा, देखो बहुपद बहुपद बिल्कुल सेम रहेगा, बहुपद ऊपर सात है, प्लस का चार उधर जाएगा, ऊपर जाएगा माइनस का चार हो जाएगा, तो बहुपद की घात कितनी आ जाएगी, देखो बहुपद की घात देखो सात से चार गया तीन, तो बहुपद की आपसे घात पूछी गई थी, तो बहुपद की घात कितनी आएगी, तीन आएगी। बहुपद की घात सात वाले बहुपद को घात चार वाले बहुपद से भाग देने पर जो शेषफल आएगा वो आएगा तीन, इतना ही तो आएगा ना, तो तीन आ जाएगा। सतवां क्वेश्चन है उसे देख लीजिए। सतवां क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। सतवां क्वेश्चन मैंने लिया हुआ है कि यदि नौ सेक स्क्वायर ए, ठीक है, नौ सौ नौ सेक स्क्वायर ए माइनस नौ टेन स्क्वायर ए हो, ठीक है, तो इसका मान क्या होगा, हो तो मान बताना है मुझे, मान क्या होगा, मतलब इसको हल करना है, इसका हल क्या होगा, ये चीज़ हमको दी गई, इसका हल हमको बताना है। तो देखो कैसे करेंगे, ठीक है, आपको दिख रहा है ना साफ। चलिए यहाँ से देखिए सबसे पहले क्या करेंगे हम, इसको मुझे हल करना है तो एक बार लिख लेते हैं साफ साफ, नौ सेक स्क्वायर ए माइनस नौ टेन स्क्वायर ए। ये क्वेश्चन लिखकर नोट कर लो, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, और बार बार पूछा जाता है। मैंने जब पेपर दिए थे हाई स्कूल के तब ये आया था क्वेश्चन, ठीक है। तो देखो यहाँ पर क्या होगा, इसको मुझे हल करना है तो सबसे पहले देखिए नौ नौ कॉमन में है तो कॉमन निकाल लो। यहाँ से देखो sec square A minus tan square A हो जाएगा। अब यहाँ पर याद रखिएगा sec square A minus tan square A बराबर क्या होता है, sec square A minus tan square A बराबर होता है वन। तो इसकी जगह पर हम वन लिख देंगे और आंसर आ जाएगा नौ इक्कम नौ। तो इसका जो हल होगा वो होगा नौ। अठारहवां क्वेश्चन देख लो। अठारहवां क्वेश्चन है, कह रहा है कि यदि पहला पद दस है, सर्वांतर तीन है तो समांतर श्रेणी होगी। इसमें पहला पद जो प्रथम पद दिया गया है वो हमको दिया गया दस, और जो सर्वांतर, सर्वांतर को डी से प्रदर्शित करते हैं। देखो प्रथम पद को ए से प्रदर्शित करते हैं और सर्वांतर को डी से प्रदर्शित करते हैं। प्रथम पद दस दिया गया है यानी कि ए बराबर दस दिया गया है और सर्वांतर दिया गया है तीन, तो सर्वांतर यानी डी, डी हमको तीन दिया गया है। तो हमको क्या बतानी है, समांतर श्रेणी बतानी है, यानी एपी हमको बतानी है। तो देखो यहाँ पर अगर आपको एपी निकालनी हो तो एपी निकालने का सूत्र क्या होता है, एपी निकालने का सूत्र। देखो अगर आपको कभी भी एपी कहे निकालने के लिए तो आपको सूत्र क्या लगाना है, सूत्र आपको लगाना है A comma A plus D comma A plus two D comma S S, ठीक है। ये हमारी श्रेणी होती है, ठीक है। सबसे पहले ए, ए तो हमको पता है, हमें ए प्लस डी चाहिए होगा, तो ए प्लस ये समीकरण मान लो पहली, ठीक है। तो देखो यहाँ पर ए हमको पहले ही पता है भैया, ए प्लस डी पता है, तो ए प्लस डी सबसे पहले निकाल लेते हैं, हमको पता नहीं है ए प्लस डी। तो देखो ए कितना है हमारे पास, दस है और डी तीन है, तो दस और तीन तेरह, तो ए प्लस डी तेरह आएगा। अब ए प्लस टू डी निकाल लो, टू डी, ए हमारे पास दस है प्लस टू डी कितना है, तीन है, तो दस प्लस तीन दूना छः बराबर सोलह। इसलिए समीकरण एक से, समीकरण एक में देखो ए कितना है, दस आया, ठीक है, ए प्लस डी कितना आया, तेरह आया, ठीक है, और ए प्लस टू डी कितना आया, सोलह आया, और डॉट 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 चलता गया। तो ये हमारे पास जो है ए पी बन गई है, यही हमारा आंसर हुआ, दस कामा तेरह कामा सोलह comma dot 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 infinite तक, ठीक है, ये है। चलो उन्नीसवां देख लीजिए। उन्नीसवां जो ऑब्जेक्टिव मैंने रखा हुआ है मोस्ट इंपोर्टेंट है, कह रहा है कि यदि साइन थीटा बराबर बारह बटा तेरह हो तो one plus tan square theta का मान क्या होगा। अच्छा, हमारे पास क्या दिया गया है हमें, साइन थीटा बराबर बारह बटा तेरह दिया गया है, तो हमको one plus tan square theta का मान बताना है। ऐसा क्वेश्चन आए तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, एक समकोण त्रिभुज बनाएंगे। सबसे पहले आपको एक समकोण त्रिभुज बनाना है अगर ऐसा कभी क्वेश्चन आता है तो। प्रश्नावली एट पॉइंट वन में आपने पढ़ा होगा, एबीसी मान लो इस समकोण त्रिभुज को, ठीक है, इसमें क्या है साइन थीटा। आप सबसे पहले लाल बटा कक्का को याद करो कि लाल बटे कक्का। अब लाल बटे कक्का में यहाँ पर होता है साइन, तो साइन यहाँ पर होता है ना, तो साइन यहाँ पर होता है, यहाँ पर कोस होता है, यहाँ पर टेन होता है। तो साइन क्या है कि लंब बटा कर्ण, यानी ऊपर वाला लंब है नीचे कर्ण है, तो लंब कितना है बारह है, कर्ण हमारे पास तेरह है। तो आधार तो पता ही नहीं है, तो आधार सबसे पहले पता कर लो। आधार निकालने के लिए देखो, कभी भी अगर आपके पास एक समकोण त्रिभुज हो, उसमें दो भुजाएं पता हो, तीसरी भुजा पता करनी हो तो पाइथागोरस लगती है, ठीक है ना। तो पाइथागोरस लगा दो यहाँ पर, पाइथागोरस प्रमेय से। अब भैया पाइथागोरस प्रमेय क्या कहती है, कहती है कर्ण स्क्वायर, कर्ण अपने पास तेरह है तो तेरह का स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर, लंब बारह है तो बारह का स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, आधार अपने पास बीसी है तो बीसी का स्क्वायर, तेरह तेरह में एक सौ उनहत्तर और यहाँ से हो जाएगा बारह बारह में एक सौ चवालीस प्लस बी सी स्क्वायर। आप देखेंगे अगर तो बी सी स्क्वायर बराबर एक सौ उनहत्तर प्लस का एक सौ चवालीस इधर आएगा माइनस का हो जाएगा, तो बी सी स्क्वायर बराबर आ जाएगा पच्चीस, ठीक है। तो बी सी बराबर हमारे पास क्या आ जाएगा, बी सी बराबर आ जाएगा पाँच, क्योंकि स्क्वायर हटा लो रूट चलेगा, तो यहाँ पर आप कर लीजिएगा, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। तो इसके बाद देखिए इसका हम सोल्यूशन करते हैं आगे। हमसे क्या पूछा गया है, हमसे पूछा गया था one plus tan square theta का मान क्या होगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा अगर आप ध्यान दें तो one plus tan square theta बराबर होता है सेक स्क्वायर थीटा, होता है कि नहीं होता बताओ। बस ऐसा भी कर सकते हो यार, वन प्लस टेन थीटा का मान ऐसे कर देना, लंब बटा आधार करके सोल्व करना, बाकी आ जाएगा। लेकिन आपको अगर त्रिकोणमिति बढ़िया से याद पढ़ी है आपने तो आपको पता होगा कि one plus tan square theta बराबर सेक स्क्वायर थीटा होता है, ठीक है। तो देखो यहाँ से सेक थीटा, अब देखो सेक यहाँ कहाँ पर होता है, यहाँ पर कोस होता है तो कोस के नीचे सेक होता है, तो सेक यहाँ पर होता है कर्ण बटा आधार, तो क्या होता है कर्ण बटा आधार का स्क्वायर, स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा दो। देखो सेक थीटा बराबर कर्ण बटा आधार होता है, स्क्वायर था स्क्वायर लगा दिया। अब कर्ण, कर्ण कितना है अपने पास तेरह है, आधार मैंने पाँच निकाला था तो आधार पाँच हो जाएगा, तेरह तरहियम एक सौ उनहत्तर और पचम पचम पच्चीस, ये हमारा आंसर होगा। कितना होगा एक सौ उनहत्तर बटा पच्चीस, ठीक है। इस तरीके से इस क्वेश्चन को करना था हमें। चलिए बीसवां क्वेश्चन जो कि लास्ट क्वेश्चन है, वो कह रहा है कि क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट बीसवां, ठीक है, कह रहा है कि चित्र में यदि ओ केंद्र के वृत्त की पी क्यू और पी आर दो स्पर्श रेखाएं हैं, एक वृत्त है, ठीक है, इसका एक केंद्र है, इसकी दो स्पर्श रेखाएं हम खींच देते हैं, ये वृत्त है भैया, ये क्या है, एक वृत्त है। सबसे पहले इसको थोड़ा दिख नहीं रहा होगा आपको तो इसको जो डार्क कर लेते हैं। ये एक वृत्त है, इसकी क्या है, एक बाह्य बिंदु से एक स्पर्श रेखा, हमने दो स्पर्श रेखा डाल दी, एक भैया स्पर्श रेखा ये है और एक स्पर्श रेखा ये है। तो ये यहाँ पर एक स्पर्श बिंदु मिला, मुझे एक स्पर्श बिंदु ये मिला। तो यहाँ से यहाँ पर पहले तो चित्र देख लो यार, चित्र दिख रहा है नहीं दिख रहा है, उसी पर देख लो। इसमें हमको क्यू दिया गया है, यहाँ ओ है, यहाँ आर है, यहाँ पी है, यहाँ का जो कोण है वो है छियालीस डिग्री, ठीक है। तो यहाँ का कोण क्या होगा ये हमको बताना है। चलिए देखिए कैसे करते हैं। <clears throat> दिया है नोट, पहले नोट करो इस चीज़ को, most important question, most most important question 2024 के लिए, ठीक है। चलो क्या क्या दिया गया है हमें, हमें कोण P है वो दिया गया है छियालीस डिग्री, ठीक है। तो हमसे कोण O बराबर यहाँ से पूछा गया है। तो पहले तो भैया समझो, एक भुजा, दो भुजा, तीन भुजा, चार भुजा, चार भुजा है तो चतुर्थांश है ही फिर ये। अब चतुर्थांश है कि नहीं है बताओ, पी आर ओ क्यू चतुर्थांश है, और चतुर्थांश के चारों कोणों का योग 360 डिग्री होता है, पता है ना। कोई चतुर्थांश है उसके चारों कोणों का योग 360 होगा, क्लियर है। तो यहाँ का मतलब ये है, देखो यहाँ पर कितने डिग्री का कोण बनेगा, मैंने बताया था कि प्रमेय 10.1 के हिसाब से जो वृत्त की त्रिज्या होती है वो स्पर्श बिंदु पर क्या होती है, स्पर्श बिंदु पर जो है लंबवत होती है, यानी 90 डिग्री का कोण बनाती है। तो यहाँ पर 90 डिग्री बनेगा तो यहाँ पर भी 90 डिग्री बनेगा। देखो ये वाली रेखा खड़ी है कि नहीं खड़ी इस पर, तो 90 डिग्री यहाँ पर, और ये खड़ी है तो 90 डिग्री यहाँ पर। तो कहने का तात्पर्य ये है कि कोण P प्लस कोण आर प्लस कोण O प्लस कोण Q, अगर आप इस, इस मतलब ये कोण, ये कोण, ये और ये, इन चारों कोणों को जोड़ेंगे तो 360 आएगा, क्योंकि चतुर्थांश है। तो यहाँ से देखो कोण P कितना है, 46 है, कोण R कितना है, कोण R 90 है, कोण O हमको ज्ञात करना है, कोण Q हमारे पास 90 है। तो यहाँ से हमारे पास देखिए आंसर आ जाएगा नौ नौ अठारह एक सौ अस्सी हो जाएंगे, और इसमें छियालीस जो है जोड़ देंगे तो छः आठ चार बारह दो सौ छब्बीस, ठीक है। तो 226 प्लस कोण O बराबर 360, तो कोण O बराबर देखेंगे अगर आप तो 360 प्लस का 226 इधर आएगा, माइनस का 226 हो जाएगा। तो कोण O बराबर आप घटाएंगे तो चार छः चार दस, और यहाँ पर पाँच बचेंगे, पाँच में से दो जाएंगे तीन बचेंगे, एक सौ चौंतीस। ये हमारे पास जो है कोण O आएगा। इसलिए, इसलिए कोण पी ओ क्या पूछा गया था आपसे, कोण पी ओ क्यू पूछा गया था ना, तो कोण पी ओ क्यू बराबर होगा 134। ये हमारा जो है आंसर है। समझ गए इस क्वेश्चन को, ऐसे ही आपको करना था, ठीक है, ऐसे करना था आपको क्वेश्चन। तो इस वीडियो में हमने आपको 20 ऐसे ऑब्जेक्टिव्स बताए हैं, ये आपको जो है स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो इनका स्क्रीनशॉट अब ले लो, ठीक है, इनका स्क्रीनशॉट ले लो। ये 20 ऑब्जेक्टिव है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, आपको बोर्ड एग्जाम में इनको तैयार करके ही जाना है। ये ऐसे ऑब्जेक्टिव्स मैंने आपको बताए हैं, ठीक है, जिनसे 10 मार्क्स के क्वेश्चन, 10 मार्क्स के क्वेश्चन 100%, 10 नहीं तो 8 से आराम से मान लो, 8 मार्क्स आराम से मान लो आपको मिल जाएंगे केवल और केवल इन 20 ऑब्जेक्टिव्स को करने से। 20 मार्क्स के ऑब्जेक्टिव आएंगे, आपको 8 से 10 नंबर मिलेंगे, ठीक है। ये मेरी गारंटी, मेरी गारंटी, फुल गारंटी है मेरी, ठीक है। चलो, और अगले वीडियो में, इसके अगले वीडियो में हम आपको दीर्घ उत्तरीय प्रश्न बताएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट बताएंगे, केवल और केवल मोस्ट इंपोर्टेंट, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा पूछे गए हैं, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक जरूर कर देना, हमें अंदर से मोटिवेशन मिलता है जब आप लाइक करते हो। कमेंट में अपनी प्रॉब्लम बताओ, अपनी क्यूरी वगैरह, कोई भी आपका क्वेश्चन हो, कोई भी डाउट हो, आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। इसीलिए कमेंट बॉक्स बनाया गया आप लोगों के लिए, स्पेशली आप लोगों के लिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।